बिहार ग्रामिन अवास सायास्ता योजना दोजार चौबिस बिहार में छे हजार लाभारतियों को मिलेगा पचास हजार रुपए देखें जिलेवार सुची बिहार ग्रामिन आवास सहायता योजना 2024 बिहार सरकार के द्वारा बिहार ग्रामिन आवास सहायता योजना की सुरुआत की गई है जिसके माधियम से लगबग 6,000 लोगों को 50,000 सीधे उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसपर किये जाएंगे दोस्तो आज हम इस आर्टिकल के माधियम से डिटेल्स योजना को लेकर बात करने वाले हैं ताकि आप सब आप तक सही information पहुंच सके आपको पता ही है कि परधान मंतरी नरेंद मोदी जी के द्वारा सुरू की गई परधान आवास योजना के माधियम से कई गरीब परिवारों को पके घरों का लाब मिला है इसी तरज पर ही बिहार सरकार ने भी एक महत्मून कदम उठाया है जिसका नया पहल का नाम है बिहार मुख्य मतरी आवास योजना रह गया है गरीब लोगों को आर्थिक मदद के लिए मुखे ग्राम अवास सहायता योजना चलाई जा रही है जिसके तहल बिहार के 6,000 लोगों को 50,000 रुपए की वित्य सहायता किया जाएगी बैंक खातों में सीधे ट्रांसफर की जाएगी और इस योजना को लेकर जिला वास सूची भी जारी की गई है आपको सूची आपको सूचित कर दें कि बिहार ग्रामिन अवास सहायता योजना दोहजा चौबिस के बारे में एक अधिकारिक नोटिस भी जारी किया गया है बताया गया है कि जिसे यह सहायता मिलेगी किस परकार मिलेगी और किस जिले में जितने लोगों को किस जिले में कितने लोगों को इसका लाब मिलेगा इस सभी जानकारियों को इस लेक में विस्तार से प्रुस्तुत किया गया है इसे ध्यान पुर्वक पढ़ें और इसे अपने दोस्तों के साथ साज़ा करना ना भूले दोस्तों आज हम इस आर्टिकल के मात्यम से बिहार ग्रामिन आवास सहायता योजना दोजाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचा रुपे दिये जाएंगे जिसका उपियोग पुराने और छती ग्रस्त इंद्री या इंद्रा आवासों की मरमत के लिए किया जाएगा इस योजना पर सरकार कुल 30 कड़ोर रुपे खर्च करेगी वित्य सहायता वित्य वर्स 2024-25 के लिए ग्राम विकास विभाग ने जिलावा लक्षियों को भी निर्धारित कर दिया है ग्रामिन अवास सहायता योजना के लिए बारे में सभी अवसायक जानकरी जैसे कि किसे लाब मिलेगा कितना लाब मिलेगा कब और किस परकार की किस्तों में मिलेगा और किस जिले में कितने लोगों को इसका लाब मिलेगा आपको को नीचे विस्तार से बताया गया है इस जानकाली को ध्यान से पढ़े और दूसरे के साथ भी साज़ा करें बिहार ग्रामिन अवास सहायता योजना 224 के मुखे उदेश निम्लिकित है इस योजना का पर्थमिक उदेश पुराने और 36 गिरस्त इंद्रा अवासों की मरमत के ल मिल सके कमजोर और गरीब वर्गों के जमीनी अस्तर से सुधार करने जिसे वे एक समान्य जनक और बेहतरीन जीवन जी सके गरामी छेतरों में रहने वाले जरूरत मंद लोगों तक सहरकारी योजनाओं का लाब पहुंचना ताकि वे भी विकास की मुद्ख धारा से जुड़ मरमत कारियों के मध्यम चे अस्ठान या स्थर पर रोजगार के अफसर पैदा करना जिससे आर्थिक गतिविदियों का बढ़ावा मिलना है बिहार इस योजना का लप केवल आविदन करने के बाद ही प्राप्त हो सकता है इस योजना के लिए आवेदन करने वाले वैक्ति का बिहार राजी का निवासी होना अवसाइक है योजना का लाप केवल अनुसूचित जन जाती अनुसूचित जन जाती और अन्ने पिछड़े वर्ग OPC के परिवारों को मिलेगा बिहार गरामिन अवास सहायता योजना दोहजाच चौबिस के लिए अवसाइक दस्ताबिज बिहार ग्रामिन आवास सहायता योजना दोहज़ाच चौबीस में आवेदन करने के लिए निमली के दस्तवेज आवास एक है बिहार ग्रामिन आवास सहायता योजना दोहज़ाच चौबीस इन जिलों में सबसे अधिक लाब इस योजना के तहद निमलिकित जिलों में सबसे अधिक लाब भूकों को आवास की मरमत के लिए रासी दी जाएगी नालंदा चार सो लाबुक पूर्व पंचारन चार सो लाबुक दर्भंगा तीन सो लाबुक गया तीन सो लाबुक समस्ति पूर में तीन सो लाबुक मदू बनी में भी तीन सो लाबुक इसके अतिरिक्त और किने मिलेगा तो आप कहोगे किसन गंज मधेपूर साराना अड़ाई सो लाभूक मुंगेर दो सो लाभूक बांका बेगु सराय गोपाल गंज जहानाबाद पस्चिम चमपारन सुपैल दो सो लाभूक औरंगाबाद नवादा पुना डेड़ सो लाभूक बिहार ग्रामिन अवाज सहायता योजना दो अजर चौविस इन जिलों में सबसे कम लाभूक हैं निमलिकित जिलों में सबसे कम लाभूकों को चुना गया है अररिया भोजपूर सेकपूरा 20 लाभूक सहरसा सिवान अड़ाई 25 लाभूक कोसूर सितामडी वैसाली 50 लाभू बिहार ग्रामिन अवास सहायता योजना 2024 किसे मिलेगा लाभ दोस्तों जैसा कि आपने उपर पड़ा इस योजना का लाभ सभी नागरीकों को नहीं मिलेगा इस योजना का लाभ उन गरीब परिवारों को मिलेगा जिन्होंने पुर्व में इंद्रा अवास योजना के तहद घर बनवाया है और जिनके घर की मरमत किया वसकता है विसेश रूप से या योजना अनुसूचित जन जाती और अतियंत पिछडे वर्ग के लाभूकों के लिए है बिहार ग्राम इन आवास सहायता योजना दोहजर चौबिस दो किस्तों में मिलेगा सहायता रासी मुखे ग्राम इन आवास सहायता योजना के तहद मिलने वाले अनुदान रासी लाभार्थियों को दो किस्तों में परदान की जाएगी इसका उद्देश या सुनिश्चित करना है कि घर की मरमत का कारे सुचरू रूप से सुरू पूरा हो सके पर्थम किस्त योजना के ताहद पहली किस्त के रूप में 40,000 रुपे दिये जाएंगे या रासी मरमत कारे पुर्व सुरू होने के लिए दी जाएगी ताकि लाभारती आवासएक सामागरी खरीद सके और काम सुरू कर सके दूसरी किस्त जब मरमत का कारे एक निर्धारी तर तक पूरा हो जाए तब लाभारतीयों को दूसरी किस्त के रूप में 10,000 रुपे की रासी परदान की जाएगी या रासी बाकी बच्चे कामों को पूरा करने के लिए दी जाए तकी जिससे घर की मरमत पूरी तरह से हो सके इस तरह योजना के तहद कुल पचास हजार रुपे की सहायता रासी दो चरनों में दी जाएगी ताकि लाभारती आसानी से मरमत कार्य कर सके और उन्हें किसी भी परकार की वीत्य कटनाई का सामना ना करना पड़े इंपोर्टेंट लिंक है ये आप प्रेंट्स आज के लिए इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें सेर करें और सस्क्राइब कर ले मेरे चैनल को थाइंक यू